हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxPro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation के। आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं GSTR 9 के practical challenges जो आपको फेस करने पड़ते हैं। लास्ट वीक में मैंने बहुत सारी वीडियोस डाली थी GSTR 9 से रिलेटेड और उसी सीरीज में मुझको काफ़ी सारी क्वेरीज मिली। तो उन सभी क्वेरीज का जो भी practical challenges आते हैं, चाहे Table 6, 7, 8 का चैलेंज हो, चाहे कोई इनवॉइस मिस हो गया हो, चाहे प्रीवियस ईयर की रिपोर्टिंग हो या करंट ईयर का आईटीसी आपने नेक्स्ट ईयर ये लिया हो, GSTR 9 एक बहुत ही टेक्निकल रिटर्न होती है। GST के अंदर Annual Return जो GSTR 9 आपको फाइल करनी होती है और उसमें बहुत सारे practical challenges आते हैं। उन सभी प्रैक्टिकल इश्यूज को आज डिस्कस करेंगे और रिजॉल्व करेंगे। चलिए विदाउट एनी फर्दर do चलते हैं सीधा स्क्रीन पे एंड डिस्कस करते हैं आपके प्रैक्टिकल इश्यूज को। गाइस, सेशन को स्टार्ट करने से पहले अगर आप GST, इनकम टैक्स, TDS को डिटेल में और कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में सीखना चाहते हैं तो हमारा एक practical course in GST, ITR and TDS है, जिसमें आपको 200 आवर्स की टोटल जो है वीडियोस मिलती हैं। साथ ही में ये अपडेटेड कोर्स है और इसके अंदर और भी अपडेट्स आने वाली हैं। तो TDS का कोर्स अभी इसके अंदर अपडेशन में है, जिसके बाद में इसकी फीस बढ़ के 5500 हो जाएगी। अभी जो फीस है, करंट फीस इस कोर्स की 3500 है। तो अगर आप GST, ITR, TDS practically detail में, इन डेप्थ में पूरा कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है, थ्योरी एंड प्रैक्टिकल दोनों चीजें हमने यहाँ पे कवर की हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से आप इस कोर्स की डिटेल्स चेक कर सकते हैं एंड एनरोल कर सकते हैं। चलिए मूव करते हैं आज के सेशन की तरफ, समझेंगे GSTR 9 के प्रैक्टिकल इश्यूज। वैसे मैंने, वैसे मैंने लास्ट वीक्स में ही 2 से 3 वीडियो डेडिकेटली GSTR 9 के ऊपर डाली हुई हैं। काफी सारी क्वेरीज आपकी वहां से भी रिजॉल्व हो गई होंगी, नहीं हुई तो आज के सेशन में सर मोर देन 20 FAQs है, 20 नहीं बल्कि ज्यादा ही होंगे, अराउंड 30 के आसपास टोटल FAQs है। मैंने एक फॉर्म बनाया था जहां पे मैंने आपकी क्वेरीज ली थी, उन, उनके बेसिस पर यहां पर टोटल 35 क्वेरीज मैंने यहां पे सेलेक्ट की हैं, जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट ये सारे इश्यूज हैं और आपको भी मोस्ट प्रोबेबली अगर कोई इशू आ रहा है तो इन इशू इनके अंदर वो कवर हो जाएगा और उसका रिप्लाई भी बिल्कुल मैंने यहाँ पर दिया हुआ है और आपको समझाऊंगा किस तरीके से आपको एडजस्टमेंट बेसिकली जो होती है ना GSTR 9 में, वो थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स होती है, तो उसको डिटेल में समझेंगे। लेकिन सेशन स्टार्ट करने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर जो है वो 1 लाख को बहुत जल्दी क्रॉस होने वाले हैं और आपको गिव अवे भी मिलने वाला है। तो जल्दी से क्या मांगता हूं आपसे, फ्री में इतना कंटेंट मिल जाता है, क्या चाहिए आपको सर? एक सब्सक्राइब कर दो और वीडियो अच्छी लगती है तो अपने नेटवर्क के साथ शेयर कर दो। बस ये दो चीजें मैं मांगता हूं। चलिए सर डिस्कस करते हैं। पहला पॉइंट, क्या क्या क्वेरीज आ रही थी, और साथ में मैं आपको GSTR 9 के अंदर भी बताऊंगा कि कहां पे किस कॉलम में, किस क्लॉज के अंदर, किस टेबल में आपको वो चीज डालनी है। तो पहला क्वेश्चन जो आ रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है, ये यश नहीं, नाम कुछ और होगा, इन्होंने यश लिखा है, पता नहीं क्यों। आ, ये बेसिकली गूगल फॉर्म मैंने बनाया था, तो वहां से क्वेरीज मैंने आपकी यहाँ पर पिक की हैं। सो GSTR जो है 2021 का आईटीसी, अब ये जो है ये मेरी स्पेलिंग नहीं है, ये जो है क्वेरीज आपने पूछे तो आपकी स्पेलिंग्स में मिस्टेक है, मतलब इन पर्सन ने जो है क्वेश्चन समझो, वैसे स्पेलिंग्स को छोड़ो कि 20 21 का आईटीसी आपने क्लेम किया 21 22 की टेबल नंबर 6 और टेबल नंबर 8 मिसमैच हो रही है। ऑब्वियसली मिसमैच होगी क्योंकि लास्ट ईयर का आईटीसी आपने करंट ईयर में क्लेम किया है, तो आपके थ्री बी के अंदर ज्यादा आएगा, थ्री बी के अंदर ज्यादा आएगा, लेकिन आप उसका जो बाइफर्केशन दोगे वहां कम आएगा और टू ए के अंदर कम आएगा। Table 8 में देखो, पहले एक बार ब्रीफ कर देता हूं यहाँ पर क्वेश्चन किस चीज से रिलेटेड है। यहाँ Table 6 और Table 8 से रिलेटेड है और इससे रिलेटेड वैसे मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, बट फिर भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूं किस तरीके से आपको इसका ट्रीटमेंट करना होगा। यहां पर 20-21 का आईटीसी है, अभी हम जो बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं हमारा रिस्पेक्टिव ईयर है 21-22। 20-21 का आईटीसी आपने 21-22 के अंदर अपनी थ्री बी के अंदर क्लेम किया, बोलिए येस और नो? यस सर। तो यहां से पे इफेक्ट क्या पड़ा होगा, टेबल नंबर 6 के अंदर जो क्लॉज ए होता है यहां पर आपका थ्री बी की से आता है, तो थ्री बी से यहां पर आपका आ रहा होगा, तो ये ज्यादा आ रहा होगा, क्या आ रहा होगा, ज्यादा आ रहा होगा। सर इसका सॉल्यूशन बताओ, ज्यादा तो यहां पे आ रहा होगा, आपने उसका बाइफर्केशन दे दिया, लेकिन Table 8 के अंदर आपका रिकंसिलेशन में वो डिफरेंस आ जाएगा क्योंकि आपने 20-21 का आईटीसी 21-22 के थ्री बी में डाला है, तो इसीलिए यहां पर यह आपका अमाउंट ज्यादा आएगा, जिससे आपकी Table 8 में रिकंसिलेशन नहीं हो पाएगी। अब सर सुन लीजिए इसको किस तरीके से आप एडजस्ट करेंगे, कैसे ये चीज आपको ठीक करनी है। देखिए इन टेबल नंबर सिक्स बी से लेकर सिक्स एच तक जो आप बाइफर्केशन देंगे, बाइफर्केशन देंगे आईटीसी का फॉर 21-22 ओनली। इसका मतलब क्या हुआ, आइए पोर्टल पे चल के समझते हैं कि इसका सॉल्यूशन कैसे, कैसे होगा। जैसे कि यहां पे देखिए, अब आपको बाइफर्केशन देना होता है यहां पर, तो इनवर्ड सप्लाई का बाइफर्केशन आप यहां पर दोगे, क्लॉज नंबर बी के अंदर इनवर्ड सप्लाई का बाइफर्केशन दोगे, लेकिन यहां पे जो आप बाइफर्केशन दोगे वो बाइफर्केशन आप सारे आईटीसी का नहीं दोगे, किसका दोगे, जो आपका 21-22 के रिस्पेक्ट में जो आईटीसी है उसी का दोगे। यानी 20-21 का जो आईटीसी है, मुझे आंसर दो, 20-21 का आईटीसी है, क्या उसका बाइफर्केशन आपको यहां पर देने की जरूरत है? नहीं देना है। सिक्स बी से लेकर के सिक्स एच तक दिया जाता है, सिक्स एच तक बाइफर्केशन यहां पे मतलब आपको अपना आईटीसी यहां पर क्लासीफाई करना होता है, तो आपको वो आईटीसी यहां पर नहीं दिखाना जो पिछले साल का है। क्लियरली बात समझो, मेरे से इस स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा कि सर 20-21 का आईटीसी मैंने 21-22 में शो किया, मुझे ये बताओ, मान लीजिए हम मान लेते हैं 5000 का वो आईटीसी था, 5000 का आईटीसी 20-21 का था जो आपने 21-22 में क्लेम किया है। सर बहुत टेक्निकल चीजें डिस्कस करूंगा, पूरी पूरी वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत सारे 35 एफएक्यूज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, सारे ही इतने ही टेक्निकल हैं और इतने ही डिटेल में है। क्वेश्चन था 20-21 का आईटीसी 21-22 में मैंने क्लेम किया, बताओ किस तरीके से GSTR 9 में उसको शो करें। सर 5000 रुपए का वो आईटीसी है, 5000 रुपए का आईजीएसटी है, तो जब आप बाइफर्केशन दोगे, यहां पर बाइफर्केशन दोगे, यहां पर डालोगे इनपुट या इन कैपिटल गुड या सर्विस, यहां पर आपको 5000 रुपी कम करके दिखाना है। सर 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 दिक्कत आ जाएगी, 5000 रुपए कम करके दिखाने के लिए बोल रहे हो तो टेबल नंबर 6 के अंदर डिफरेंस आएगा। यहां पर सब टोटल में, सॉरी इसका डिफरेंस कहां आता है, ये रहा जे के अंदर, क्लॉज नंबर जे के अंदर ये जो डिफरेंस दिख रहा है आपको, यहां पे आपका डिफरेंस आ जाएगा। Table 6 में डिफरेंस आएगा आपका 5000 का, वो वही डिफरेंस आएगा जो लास्ट ईयर का आईटीसी 2021 का आईटीसी आपने 21-22 में क्लेम किया है, ठीक है। और डिफरेंस आएगा, आपको उसकी कोई पेमेंट नहीं करनी, बस अपने रिकॉर्ड्स के लिए संभाल के रख लीजिएगा एक एक्सेल शीट के अंदर कौन कौन से वो इनवॉइसेस हैं, कौन कौन सा वो आईटीसी है 2021 का जो कि आपने 21-22 में किया है, 21-22 की, अ, इस थ्री बी के अंदर जो आपने क्लेम किया है। कल को डिपार्टमेंट अगर आपसे ये डिफरेंस पूछता है कि जो पॉइंट जे में डिफरेंस आ रहा है तो उस पॉइंट को आप एक्सप्लेन कर सको, इसलिए बस वो डेटा वो रिकॉर्ड्स मेंटेन करके रख लीजिएगा, बस इतना काम आपको करना है। उसके बाद सर टेबल नंबर 8 में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, टेबल नंबर 8 में डिफरेंस नहीं आएगा, क्योंकि यहां पर जब आपने 5000 वो माइनस करके लिया है, यानी आपने जो आईटीसी लिया है वो ओनली 21-22 का जो आईटीसी है खाली उसका बाइफर्केशन दिया है, यहां पे उसी का बाइफर्केशन दिया है। तो टेबल नंबर 8 के अंदर जो आपका आएगा वहां पर वो वैल्यू इंक्लूड होकर के ही नहीं आएगी। टेबल नंबर 8 के अंदर ये आती है सिक्स बी से सिक्स एच तक। अब सिक्स बी से सिक्स एच तक जब वो चीज इंक्लूड ही नहीं है, पॉइंट समझो, आपने 20-21 जो पुराने सालों का आईटीसी है वो सिक्स बी से लेकर सिक्स एच तक में इंक्लूड ही नहीं है, तो यहां पे आएगा नहीं और आपका टेबल 8 जो है वो रिकंसाइल हो जाएगी। बोलिए सर समझ में आया या नहीं आया? यस सर, इसी क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा और एक्सटेंड कर देता हूं। ये जो क्वेश्चन पूछा स्टूडेंट ने, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और एक्सटेंड कर देता हूं कि सर ये बात तो समझ में आ गई कि अर्लियर ईयर का आईटीसी का ट्रीटमेंट आप किस तरीके से करेंगे, करंट ईयर यानी 20-21 या उससे पहले का आईटीसी है तो उसका कैसे ट्रीटमेंट होगा। अब ये बताओ जो नेक्स्ट ईयर में हमने क्लेम किया, मान लो बीस इक्कीस का, इक्कीस बाईस जो हमारा ईयर है और हम जो भी बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं in the respect of financial year 21 and 22, ठीक है, हमारा जो रिस्पेक्टिव ईयर है वो ये वाला है, इसके रिस्पेक्ट में मैं बात कर रहा हूं। 21-22 का आईटीसी आपने नेक्स्ट ईयर में क्लेम किया, आपने अप्रैल मई जून में क्लेम किया, सेक्शन 16(4 की जो ड्यू डेट है उससे पहले पहले क्लेम कर लिया, लेकिन नेक्स्ट ईयर में क्लेम किया, यानी कब क्लेम किया, 22 एंड 23। वैसे ये क्वेश्चन भी किसी ने पूछा हुआ है, बट इसके साथ के साथ ही मैं डिस्कस कर लेता हूं ना कि अर्लियर ईयर के आईटीसी का ट्रीटमेंट क्या होगा और उस आईटीसी के ट्रीटमेंट का क्या होगा जो करंट ईयर का था, यानी इक्कीस, इक्कीस बाईस का था, लेकिन आपने 22 एंड 23 में उसको क्लेम किया। तो अब ये वाला ट्रीटमेंट सुनो, इसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे सर। दो जगह इसकी एंट्री आपको करनी है GSTR 9 के अंदर। वो आईटीसी जो कि था तो 21-22 का, लेकिन आपने उसको अप टू स्पेसिफाइड डेट तक, अप टू स्पेसिफाइड डेट तक शो किया है नेक्स्ट ईयर में, यानी 16 सबसेक्शन 4 की जो लिमिट होती है उसके अंदर अंदर आपने क्लेम किया, वो आप दिखाओगे टेबल 8 के सी, टेबल 8 सी के अंदर पहले तो आपको शो करना है, जो भी आपका आईजीएसटी है तो आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी तो वहां पे शो करो, और साथ के साथ टेबल नंबर 13 में जाएगा वो, मैं एक बार चेक कर लेता हूं, 13, 12 या 13 होगा, मोस्ट प्रॉब्लली वो थर्टीन होना चाहिए। सो एक तो टेबल एट सी और दूसरा हो गया आपका ये रहा टेबल थर्टीन, बिल्कुल perfect. ITC avail for previous financial year, यानी 21-22, यहाँ पे प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर का मतलब है 21-22 का आईटीसी जो आपने नेक्स्ट ईयर में लिया है वो आपको यहां पर डालना पड़ेगा। लेकिन यहां पर एक छोटा सा पॉइंट और आता है सर, ये जो चीजें बता रहा हूं ना बहुत टेक्निकल चीजें हैं, वीडियो को ना बिल्कुल आराम से देखना, एक तो फास्ट फॉरवर्ड मत करना क्योंकि स्किप हो जाएंगी चीजें। एक पॉइंट और आता है सर यहां पर, एक पॉइंट इसी क्वेश्चन का एक एक्सटेंशन और लेकर के चलते हैं। सर आप बोल रहे हो up to a specified date तक, तो समझ में आ गया, दो जगह हम दिखाएंगे, एक टेबल एट सी में दिखाएंगे, एक टेबल थर्टीन में दिखाएंगे GSTR 9 की। इसी के साथ में जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन आता है कि स्पेसिफाइड डेट के बाद में आईटीसी क्लेम किया, स्पेसिफाइड डेट के बाद में आईटीसी क्लेम किया मतलब स्पेसिफाइड डेट के बाद कौन सी डेट होती है? देखो 21-22 का आईटीसी की एक डेट होती है, 30 नवंबर से पहले की कोई रिटर्न है उसमें आप शो करोगे, बोलो यस और नो। लेकिन आपने उसको शो किया जाकर के जनवरी, पहली बात तो उसके बाद आप उसको क्लेम ही नहीं कर सकते, GSTR 3B के अंदर आप उसको क्लेम ही नहीं कर सकते हो। अगर आपने स्पेसिफाइड डेट के बाद में कोई आईटीसी क्लेम किया, मान लीजिए जनवरी 2023 के अंदर, कंसेप्ट समझ रहे हो, रिस्पेक्टिव ईयर हमारा 21-22 है, 21-22 का कोई आईटीसी अगर आप जनवरी 2023 में अपनी GSTR 3B में क्लेम करोगे तो उसको GSTR 9 में कहां शो करेंगे, मुझे आंसर दीजिए। इसका आंसर अब आपको देने वाला हूं, समझ गए ना। ये जो पहला एग्जांपल था वो था अप टू स्पेसिफाइड डेट तक शो कर दिया। अब हमारा पॉइंट है जब स्पेसिफाइड डेट के बाद में आपने GSTR 3B में, तो सर ये क्वेश्चन पहली बात तो थोड़ा सा गलत हो जाता है क्योंकि स्पेसिफाइड डेट यानी सेक्शन 16 सबसेक्शन 4 जो बोलता है उस डेट के बाद में तो आप आईटीसी क्लेम ही नहीं कर सकते, आप एलिजिबल ही नहीं हो, वो आपके लिए एक इनएलिजिबल आईटीसी होता है, तो उसको आप अपने थ्री बी में क्लेम ही नहीं कर सकते। इसीलिए यहां पर जो बात आती है पॉइंट नंबर 13 में और एट सी के अंदर, तो आपको वही आईटीसी शो करना है जो आप अप टू स्पेसिफाइड डेट तक आपने क्लेम किया है, क्योंकि उसके बाद तो आप एलिजिबल ही नहीं हो GSTR 3B में उस आईटीसी को क्लेम करने के लिए। ठीक है सर, पॉइंट समझ में आ गया आपको किस तरीके से आपको शो करना है। यस सर, पहला क्वेश्चन हमारा क्लियर हो गया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, अब नाम इनका अच्छे से नहीं आ पाया। सेकंड क्वेश्चन है के उमा शंकर का, क्वेश्चन है एलिजिबल टर्नओवर क्या है GSTR 9 के लिए और 9C के लिए। तो सर GSTR 9 के लिए turnover limit for the year 21-22 है हमारी 2 करोड़ और 9C के लिए जो लिमिट है वो 5 करोड़ की लिमिट हो जाती है। अगर ये लिमिट्स क्रॉस हो रही है तो आपके लिए मैंडेटरी है, यानी फाइव करोड़ से ज्यादा अगर आपका टर्नओवर है तो नाइन भी फाइल करोगे और नाइन सी भी फाइल करोगे। अगर आपकी टर्नओवर दो करोड़ से पांच करोड़ के, मतलब पांच करोड़ से कम है तो नाइन मैंडेटरी है। अगर दो करोड़ से भी कम है आपका टर्नओवर प्रीवियस ईयर में तो उस सिचुएशन में आपके लिए दोनों ही ऑप्शनल रिटर्न हो जाती हैं, नाइन भी और नाइन सी भी। सिंपल सा क्वेश्चन था। आकाश जी का एक क्वेश्चन है, कि what to do if there is inter segment wrong reporting in B to B and B to C S and how to do ITC comparison while matching ITC in table number eight. तो दो क्वेश्चन है यहाँ पर। आ, पहले हम पहला क्वेश्चन लेते हैं कि व्हाट यहाँ से यहाँ तक आपका पहला क्वेश्चन है। इन्होंने गलती क्या करी कि रॉन्ग रिपोर्टिंग कर दी है, यानी जो आप G S T R one file की होगी तो बी टू बी की रिपोर्टिंग बी टू सी में कर दी है और बी टू सी की रिपोर्टिंग बी टू बी में कर दी है। सो G S T R nine है, इसमें ऑब्वियसली ये जो चीज़ है इसको आप GSTR 9 में तो ठीक कर नहीं सकते हो, और GSTR 9 में आपको क्या रिपोर्ट करना है, करेक्ट रिपोर्टिंग करनी है। जो करेक्ट रिपोर्टिंग है वो आपको GSTR 9 के अंदर करनी है। सर GSTR 1 तो मैंने गलत फाइल कर दी थी, तो एक चीज बताओ, एक आंसर आप दो, तो वो जो निकालोगे ना, यहाँ पे आपको एक एनुअल स्टेटमेंट भी दी जाती है, वो भी थोड़ी सी आपकी गलत आएगी, मैं बता देता हूँ। जैसे आप यहाँ से पूरे साल का GSTR 1 ये I F F summary download करोगे तो यहाँ पर भी गलती होगी, क्योंकि बी टू बी में गलत होगा, बी टू सी में भी गलत होगा। ये आपके लिए हेल्प के लिए होती है। अगर आपने GSTR 1 गलत फाइल कर दी है, आपसे मेरा क्वेश्चन है, क्या आप GSTR 9 भी गलत फाइल करोगे? आंसर इज नो। 9 में जो करेक्ट है फिगर वो फाइल करो। पहली बात देखिए, टोटल टर्नओवर तो आपका सेम रहेगा, बस आपने जो सप्लाईज को गलत जगह दिखाया, बी टू बी को बी टू सी में दिखाया, बी टू सी को बी टू बी में दिखाया, उसको ठीक करने के लिए आप GSTR 1 का यूज करो। जो भी अपकमिंग GSTR 1 आपको फाइल करनी है उसमें आप उसको ठीक करो अमेंडमेंट की हेल्प से। GSTR 1 में अमेंडमेंट करके उसको ठीक कर दो तो वो आपका ठीक हो जाएगा। बाकी GSTR 9 में कैसे शो करोगे, जो आपकी करेक्ट एक्चुअल में जो करेक्ट चीज है वो आप GSTR 9 में शो कर दो। फिर आप इसको फॉलो मत करो, जो समरी डाउनलोड करोगे वो तो गलत होगी, क्योंकि पिछले साल तो आपका डेटा गलत है ना इक्कीस बाईस में। तो आप एक्सेल में कैलकुलेशन करो, टैली में या अपने अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में देखो बी टू बी कितना, बी टू सी कितना, और उसके हिसाब से आप यहाँ पर टेबल 4 के अंदर रिपोर्टिंग कर दो। अनरजिस्टर्ड को जो करेक्ट अमाउंट है वो डालो, फिर आप उस समरी को फॉलो मत करो, करेक्ट अमाउंट डालो बी टू सी में और करेक्ट अमाउंट डालो बी टू बी में। और टोटल तो आपका ऑब्वियसली मैच ही होगा, क्योंकि आपने खाली इंटर सेगमेंट में गलती की है। तो ये यहाँ पर एक एरर था। उसके बाद में है GSTR 1 और थ्री बी में आपको ये थ्री बी नहीं, बेसिकली GSTR 1 में आप ये चीज़ें करेक्ट कर सकते हो। How to do ITC comparison while matching ITC in table number 8। तो आईटीसी कंपैरिजन के लिए आप जो है मेरे आईटीसी रिकंसिलेशन का मेरा एक वीडियो है वो देख लीजिए। आईटीसी जिस तरीके से रिकंसाइल होता है उसी तरीके से आपको GSTR 2A भी जो है वो रिकंसाइल करना होता है, अपनी बुक्स के साथ में रिकंसिलेशन उसका करना होता है। तो इसके लिए आप जो मेरी रिको वाली वीडियो आईटीसी रिको यूट्यूब पर तो शायद वो अवेलेबल नहीं होगी, बट हमारे कोर्स के अंदर वो अवेलेबल है आईटीसी रिकंसिलेशन वाली डिटेल वीडियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है रोहित ग्रोवर जी का, इनका क्वेश्चन है if taxpayer forgot to enter invoice of outward supply in GSTR 1 till November Then what's the solution. पहली बात तो uh, हर चीज़ का सॉल्यूशन नहीं होता। <laughs> uh, क्या करें, मतलब what should be the course of action, ये आपकी सही वर्डिंग होनी चाहिए। What should be the solution, तो सॉल्यूशन चलिए मैं बता देता हूँ फिर भी आपका कोर्स ऑफ एक्शन यहाँ पे क्या होना चाहिए। आपने कोई सप्लाई अगर GSTR 1 में नहीं दिखाई, नवंबर बीत चुका है, तो सप्लाई तो रिपोर्ट करनी है ना भाई। कोई भी taxable supply as a registered person अगर आप एक रुपये की सप्लाई भी करते हो तो आपको उस पर टैक्स देना होता है, आपको, आपको अपनी GST में उसको शो करना होता है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। और अगर आपने अभी तक शो नहीं किया तो अपनी आर वन में शो करो, थ्री बी में टैक्स लायबिलिटी पे करो इंटरेस्ट के साथ में जितना आपने डिले किया है वो। सर रिसिपेंट को तो इनपुट नहीं मिलेगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा रिसिपेंट को इनपुट, तो इसके पीछे गलती आपकी है सर, आपको टाइम से वो चीज़ फाइल करनी चाहिए थी। अगर नहीं करोगे तो उसके लिए रिसिपेंट को उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा और उसको आईटीसी नहीं मिलेगा उस इनवॉइस के अगेंस्ट, क्योंकि वो इनवॉइस आपका पिछले साल का 21-22 का इनवॉइस है, नवंबर मंथ के बाद में अगर करोगे तो नहीं मिलेगा रिसिपेंट को आईटीसी। ठीक है। अ, अच्छा, और एक बात आती है कि सर अब GSTR 9 में बताओ क्या करें, GSTR 9 में उसको रिपोर्ट करें या ना करें, ये कैसे होगा? देखो आपने GSTR 1 में एक गलती की, सिंपल सा क्वेश्चन मेरा फिर से आपसे वही है, आपने GSTR 1 के अंदर एक इनवॉइस नहीं दिखाया, 2 लाख रुपए का एक इनवॉइस नहीं दिखाया, अब आप GSTR 9 फाइल कर रहे हो, क्या आपको वो इनवॉइस दिखाना चाहिए? यस, बिल्कुल दिखाना चाहिए। GST अगर आपने एक Return गलत कर दी, इसका मतलब ये थोड़ी आप GSTR 9, sir GSTR 9 तो आर वन और थ्री बी को मतलब आर वन का डेटा ही वहां पर शो करना होता है, ऐसा कहीं नहीं लिखा। GSTR 9 जो है वो एक Annual Return है, आपको अपने पूरे साल का डेटा वहां शो करना है। ठीक है, तो आप करेक्ट रिपोर्टिंग वहां पर करो, जो टैक्स बनता है उसको आप अपनी आर वन में और थ्री बी की हेल्प से पे कर सकते हो, या फिर D R C zero three की हेल्प से भी टैक्स की पेमेंट कर सकते हो। तो उस टैक्स पेमेंट के लिए आपके पास डिफरेंट ऑप्शन है, बट Annual Return के अंदर जो करेक्ट एनुअल डेटा है वो आपको शो करना चाहिए वहां पर। ठीक है, वो चीज मैंने यहां एक्सप्लेन की हुई है कि from GSTR 9 point of view tax payer need to report correct amount and missing invoice need to report in GSTR 1। यानी आपको GSTR 9 में भी करेक्ट अमाउंट डालना है। अगर कोई मिसिंग इनवॉइस है, 2 लाख का इनवॉइस मिस हो गया था, तो उसको भी जरूर रिपोर्ट करो। ये चीजें मैंने अपने GSTR 9 के सेशन में भी वैसे डिटेल में समझाई थी, अभी भी समझा रहा हूँ। करेक्ट रिपोर्टिंग आपको करनी है। आर वन गलत हो गया इसका मतलब ये नहीं है GSTR 9 भी गलत फाइल करोगे, जो करेक्ट रिपोर्टिंग है वो करो। सर तो इसमें डिफरेंस आ जाएगा, डिफरेंस आएगा कोई बात नहीं, डिफरेंस के आप, आपके पास एक्सप्लेनेशन होना चाहिए कि वो डिफरेंस क्यों आ रहा है, बस दैट्स ऑल, कोई दिक्कत नहीं है। If invoice not entered in due date up to 16/4 recipient is not, अच्छा बस इसका कॉन्सिक्वेंस एक निकल के आएगा, क्योंकि आप जो है नवंबर के बाद, नवंबर तक आपने नहीं किया अपनी आर वन में अगर उसको इंक्लूड, नेक्स्ट ईयर के नवंबर की बात कर रहा हूँ, यानी 21-22 के लिए जब मैं बात कर रहा हूँ तो नवंबर 2023 के बाद अगर आप उसको आर वन में इंक्लूड करते हो तो रिसिपेंट जो है उसको उसका आईटीसी नहीं मिल पाएगा। सेक्शन 16(4 ये बात बोल देता है।
हाँ, और लेकिन आपको उसकी लाइबिलिटी जो है वो थ्री बी के अंदर पे करनी पड़ेगी अलॉन्ग विद द इंटरेस्ट, ठीक है, ये चीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन वैभव जैन जी का क्वेश्चन है कि input of 2021 claim in 21-22 where to show. ये मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर दिया। ये फर्स्ट क्वेश्चन जो हमने पढ़ा था कि अर्लियर ईयर का आईटीसी, अर्लियर ईयर का आईटीसी आप 21-22 में कैसे शो करोगे, तो आपको टेबल सिक्स बी से सिक्स एच तक जो बाइफर्केशन देनी है वहां पर ही उसको एक्सक्लूड कर देना है, एक्सक्लूड कर देना है आपको टेबल नंबर सिक्स के अंदर ही जो आपका प्रीवियस ईयर का आईटीसी है, यानी 20-21 का जो आपका आईटीसी है वो। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है साई भरत कुमार जी का, supply by SEZ unit to DTA, how will it be shown in the nine and nine C form. So SEZ unit से आप जो भी सप्लाई करते हैं वो आपकी एग्जाम सप्लाई के अंदर आती है, तो आप उसको टेबल नंबर फोर के अंदर जीरो रेटेड नहीं होगा, वो एग्जाम सप्लाई होगा, इसको ठीक कर लीजिएगा, that is not zero rated. जो एग्जाम सप्लाई होती है वहां पे आपको शो करना पड़ेगा टेबल नंबर फोर के अंदर। टेबल फोर के अंदर एग्जाम सप्लाई शो करने का, फोर नहीं फाइव के होगा, एक मिनट देख लेते हैं। फोर के अंदर तो एग्जाम सप्लाई नहीं होगी, नहीं फोर के अंदर नहीं होगी, टेबल नंबर फाइव के अंदर होगी। एंड यहाँ पे आपको supply to SEZ without payment of tax है, आ, तो ये सप्लाई टू एसईजेड है, बट एक एसईजेड जब सप्लाई करती है तो वो एग्जाम्प्टेड के अंदर जो है, एग्जाम्प्टेड पॉइंट नंबर डी के अंदर आप उसको डाल सकते हैं अपनी टैक्सेबल वैल्यू को। नेक्स्ट हमारा है आ, राजा पॉल जी का question, ITC reconciliation. Sir ITC रिको की वीडियो देखो, आज मैं खाली क्वेरीज आपकी ले रहा हूँ। सैयद सोहेल अहमद जी का क्वेश्चन है, how to adjust 21-22 liability in financial year 22-23। ये वैसे मैंने पहले क्वेश्चन में ही आपके साथ डिस्कस कर लिया था कि 21-22 की कोई अच्छा ये लायबिलिटी पूछ रहे हैं, आईटीसी का नहीं पूछ रहे, ठीक है। तो लायबिलिटी के लिए आप क्या करोगे, जीएसटी लायबिलिटी जो है वो आप अगर आर वन में आपने नहीं दिखाई तो आर वन में उसको शो करो, थ्री बी में इंटरेस्ट के साथ में उसकी पेमेंट कर दो, ये आपका कोर्स ऑफ एक्शन होना चाहिए। GSTR 9 में उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, GSTR 9 में जो करेक्ट वैल्यू है वो रिपोर्ट करो, यानी GSTR 9 में जब आप रिपोर्ट कर रहे हो तो बी टू बी सप्लाई या बी टू सी जो भी सप्लाई है उसमें उसको ऐड कर दीजिए और जो करेक्ट अमाउंट है वो रिपोर्ट कर दीजिए। सर ऐड करेंगे तो डिफरेंस भी तो आएगा, डिफरेंस की टेंशन मत लो, अगर कोई डिफरेंस आता भी है तो वो डिफरेंस आप जस्टिफाई कर सकते हो कि आपने नेक्स्ट ईयर में उसकी पेमेंट कर दी है, या तो D R C zero three की हेल्प से या GSTR 1 और थ्री बी के अंदर, ठीक है, तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है। सागर जी का क्वेश्चन है कि the sum of ITC table number J, sum नहीं डिफरेंस है, टेबल नंबर जे होता है of table 6 which reflect in table number eight B of GST 9 is excluding reversal. अच्छा, तो इनका पॉइंट जो है वो ये है, मैं बता देता हूं आपको। The difference between 8 and 8 E of reversal which does not reflect in table number 8B. So what should be, uh, what should we pay the ITC difference to DRC 0 or we should let it go as the difference is of reversal ITC? मैं बताता हूँ क्वेश्चन क्या है। ये क्वेश्चन जो है इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है जहां पे मैंने टेबल नंबर 6 और टेबल नंबर 8 में जो डिफरेंस आता है, स्पेशली जब आप परचेज रिटर्न वाला जो केस होता है कि सर परचेज रिटर्न को GSTR 9 में कहाँ शो करना होता है, क्योंकि टेबल नंबर एच के अंदर जो डेटा आता है Table 6 से, वहाँ पे परचेज Return Table 7 के अंदर हम मेंशन कर सकते हैं परचेज Return, बट Table 7 को कंसीडर नहीं करता है वो, Table 7 को कंसीडर नहीं किया जाता Table 8 में जब आता है डेटा तो। इसलिए जब Table 6 में आप डेटा डालते हो, टेबल नंबर 6 के अंदर जब आप डेटा डालते हो तो वो नेट आईटीसी डाला करो। सर नेट आईटीसी डाला करें मतलब, वैसे मैंने उस सेशन में इसको डिटेल में समझाया हुआ है, अभी मैंने 2-3 दिन पहले डाला था, हमारे यूट्यूब चैनल पे जाकर के आप वो वीडियो भी देख सकते हो, अभी आपको मिल जाएगी। नवंबर के लास्ट मंथ में मैंने वो सेशन अपलोड किया था कि जो आप यहाँ पर आईटीसी लोगे, अब ये जो आपका आईटीसी आता है GSTR 3B में, ये टेबल 4A से आता है। इसको ध्यान से देखिए क्या लिखा हुआ है, table number 4A। Table 4A जो होता है वो ग्रॉस आईटीसी का होता है, ना कि नेट आईटीसी का। लेकिन जो आप बाइफर्केशन दोगे, बाइफर्केशन ग्रॉस का मत दो, बाइफर्केशन आप नेट का दो, यानी जो परचेज Return है, जो आईटीसी रिवर्सल है, उसको यहां से माइनस करो, उसका बाइफर्केशन यहां पे दो, देन यहां से आपकी अमाउंट जो जाएगी टेबल नंबर 8 के अंदर वो बिल्कुल करेक्ट अमाउंट जाएगी और नेट को नेट से आप रिकंसाइल कर पाएंगे बहुत इजीली। वो वाली वीडियो एक बार चेक कर लीजिएगा, वहां पे आपको ये चीज मैंने डिटेल में एक्सप्लेन की हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नवनील सुमन जी का कि आरसीएम लायबिलिटी जो है for the financial year 21-22 paid on twentieth May, यानी 21-22 की 21-22 की लायबिलिटी आपने नेक्स्ट ईयर 22-23 के अंदर पे की है एंड रिफ्लेक्ट किया इनको अप्रैल, सिंपल है, ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस की। अच्छा, ये आरसीएम की लायबिलिटी है। How can I show in GSTR 9 that is RCM liable and ITC on the same? So report in clause number D. Clause number D में आप रिपोर्ट कीजिए table number 6 of GSTR 9. इसको रिपोर्ट करना है आपको, आरसीएम लायबिलिटी, इनवर्ड वाली लायबिलिटी है आपकी, ये इनवर्ड लायबिलिटी आपको uh, कहीं GSTR 9 में रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इनवर्ड की लायबिलिटी होती है तो वो वाली लायबिलिटी आपको कहीं रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं है। जो उस पर आईटीसी आपने क्लेम किया, खाली वो आईटीसी आपको रिपोर्ट करना है। Clause number D of table number 6 of GSTR 9, और उसका एक रिकॉर्ड रख लीजिए क्योंकि डिफरेंस आएगा आपका। Also note that this will also create a difference in next, हाँ बिल्कुल सही बात है। और आप ये जो डालोगे क्योंकि आपने नेक्स्ट ईयर में उसकी एडजस्टमेंट की है तो उसका रिकॉर्ड मेंटेन करके रख लेना। करंट ईयर में कैसे करोगे पहले ये देखो, क्योंकि आपने तो बाय मिस्टेक मतलब गलती से या जो भी है 21-22 की लायबिलिटी आपने नेक्स्ट ईयर में पे किया और नेक्स्ट ईयर की GSTR 1 और 3B में उसको 3B के अंदर आपने उसको शो किया है। तो यहाँ पर जब आप डालोगे, ये रहा Table 6, ये हमारी ओपन ही है। Table 6 का पॉइंट नंबर डी जो होता है, inward supply receive from registered person liable to reverse charge on which tax is paid and ITC available. तो देखो यहीं पे लिखा हुआ है, जिस पे आपने टैक्स पे कर दिया और आईटीसी अवेल कर लिया, यहाँ पर आप वो चीज़ डालोगे। लेकिन ध्यान रखना ये नॉर्मल वाला नहीं है, ये एडजस्टमेंट वाला है, आपने नेक्स्ट ईयर इसको जो है वो डाला है, तो नेक्स्ट ईयर जब आप करोगे तो नेक्स्ट ईयर ध्यान रखिएगा ये वाला आईटीसी का आपका डिफरेंस बनेगा, तो इसको अपने रिकॉर्ड के लिए अपने पास रख लेना, सो दैट नेक्स्ट ईयर आप दोबारा से इसको यहाँ पर शो ना करो। नेक्स्ट ईयर फिर शो नहीं करोगे, पॉइंट समझो ना। नेक्स्ट ईयर जब आप इसको अपनी थ्री बी में डाल रहे हो तो नेक्स्ट ईयर के आपके GSTR 9 में यहाँ पर आ जाएगा ना, नेक्स्ट ईयर के GSTR 9 में आएगा, लेकिन यहाँ पर आपको वो रिपोर्ट नहीं करना है क्योंकि आपने 21-22 का था और 21-22 में उसको करेक्टली रिपोर्ट कर दिया है, ठीक है। ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा और इसको रिकॉर्ड के लिए इस एंट्री को सेव एक्सेल में या कहीं पर सेव करके रख लीजिएगा, सो that next year के GSTR 9 करते टाइम आपको ये चीज़ ध्यान में रहे। नेक्स्ट है ऋतिक जैन का क्वेश्चन है कि सपोज इफ मार्च का ITC 21-22 not reflected in 2B and the opposite vendor had not uploaded in the next financial year, has uploaded in the अच्छा next financial year April month, where should I show that ITC of the March month in the annual return in GSTR 9? आपको देखो पहले ये बताओ, आपने थ्री बी में तो आपने उसको क्लेम किया ही नहीं होगा, क्योंकि आप खुद बोल रहे हो, क्वेश्चन पढ़ो, आप क्वेश्चन में ये बोल रहे हो कि not reflected in GSTR 2B। अब अगर कोई आईटीसी आपके टू बी में रिफ्लेक्ट ही नहीं हुआ तो इसका मतलब ये है कि आपने उसको अपनी GSTR 3B में क्लेम ही नहीं किया है, और अगर GSTR 3B में क्लेम नहीं कर लिया है तो गलत है सर, आप क्लेम नहीं कर सकते, उसको रिवर्स करना पड़ेगा थ्री बी के अंदर। GSTR 9 में तो उसको शो करना ही नहीं है कहीं भी, तो अगर आपने उसको क्लेम कर लिया तो उसको रिवर्स करना पड़ेगा जो आपका वो वाला आईटीसी है तो। एंड उसके साथ में आपका क्वेश्चन है अपो, उसने नेक्स्ट ईयर में अपलोड किया है, तो नेक्स्ट ईयर में अपलोड किया है तो नेक्स्ट ईयर में ही आप उसको क्लेम करोगे और नेक्स्ट, नेक्स्ट ईयर ही GSTR 9 में उसको शो करोगे, क्योंकि टेबल नंबर 6 के अंदर वो आएगा नहीं ना, ये हमारी Table 6 ही है ना, Table 6 है। देखो total amount of input tax credit available through form GSTR 3B, three B के टेबल फोर ए से आ रहा है, फोर ए के अंदर आप अपना सारा आईटीसी क्लेम करते हो, लेकिन, लेकिन अगर टू बी में वो आईटीसी आया ही नहीं है तो आप उसके लिए एलिजिबल ही नहीं हो। अगर आपने थ्री बी में भी क्लेम किया है तो वो गलत क्लेम किया है, आपको उसका रिवर्सल करना पड़ेगा DRC 03 की हेल्प से। और अगर आपने क्लेम नहीं किया GSTR 3B में तो यहां पर आएगा ही नहीं। पॉइंट समझ रहे हो, यहां पर Table 6 के क्लॉज ए में आएगा ही नहीं, जब आएगा ही नहीं तो बाइफर्केशन देना ही नहीं है, तो टेबल आपको यहां पर शो करने की जरूरत ही नहीं है वो चीज, वो वाला आईटीसी जिसके लिए आप एलिजिबल ही नहीं हो 21-22 में, ठीक है। वही मैंने रिप्लाई दिया है कि in case ITC not reflected in 2B you are not eligible to claim ITC if, if you have wrongly claim ITC in 21-22 then, uh, the reverse it with the help of DRC 03 and no need to show in GSTR 9 in of 21-22। और 21-22 के GSTR 9 में उसको शो करने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि आप उस आईटीसी को अवेल ही नहीं कर सकते हो 21-22 के अंदर, ठीक है। और अगर आपने गलती से उसको अवेल कर लिया है, आप सुन लो, आप गलती भी तो हो सकती है, हो सकता है आपने उसको बुक्स के बेसिस पर आईटीसी क्लेम कर लिया। वैसे आज की डेट में ऐसा नहीं करना चाहिए बिल्कुल भी, आपको अपनी बुक्स के बेसिस पर आईटीसी क्लेम नहीं करना चाहिए, टू बी के बेसिस पे ही करना चाहिए। तो यहाँ पर जो अमाउंट है उसमें वो ऐड होके आ रहा होगा, लेकिन आप बाइफर्केशन जो दोगे उसको एक्सक्लूड करके यहाँ पर बाइफर्केशन दो, और जो डिफरेंस है उसको यहाँ पर आपको DRC 03 की हेल्प से पेमेंट ज़रूर करनी पड़ेगी अगर आपने गलत आईटीसी यहाँ पर क्लेम कर लिया, आप एलिजिबल नहीं थे फिर भी आपने, लेकिन सर मैं अगले महीने तो एलिजिबल हो गया, अगले महीने एलिजिबल हो गए तो नेक्स्ट मंथ उसको क्लेम कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आ, मार्च में तो आप एलिजिबल नहीं थे ना, अभी तो हम मार्च 21 22 मार्च में एंड हो जाता है ना, तो मार्च में तो मार्च में तो आप एलिजिबल नहीं थे, तो मार्च के लिए आपको जो है D R C zero three यहाँ पर जरूर डालना पड़ेगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। टेबल एट, टेबल बी का रिकन्सिलेशन, टेबल बी कौन सी होती है भाई? नेक्स्ट है ललिता चौधरी जी का क्वेश्चन है कि GSTR 9 की table A take net figure but table eight B only reflect from table six. ये वही Table 6 और Table 8 में जो वेरिएशन आता है परचेज रिटर्न का, जो रेफरेंस वाला, वो क्वेरी यहाँ पर पूछी हुई है, तो उसका मैंने ऑलरेडी सेपरेट वीडियो में भी रिप्लाई दे दिया और एक क्वेश्चन और था वहाँ पर भी मैंने इसका रिप्लाई दे दिया है। उसके बाद में अंसर अहमद जी का क्वेश्चन है कि in audit finalization if sale was increased but not show in GST, how to manage annual return, and if we have reverse ITC in 21-22 in financial year 22, how to report। ये तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया, पहले क्वेश्चन में ही मैंने ये बता दिया था, दो जगह पे रिपोर्टिंग होती है इसकी, आ, लेकिन ये ध्यान रखना कि आपने उसको आईटीसी को क्लेम कर लिया up to a specific date तक, तो एट सी में आप उसको रिपोर्ट करोगे और टेबल नंबर 13 में उसको रिपोर्ट करोगे। फिर पहला क्वेश्चन आता है कि आपने सेल्स जो है वो रिपोर्ट नहीं की थी, तो इसको आप आर वन और थ्री बी के अंदर इंटरेस्ट के साथ में इसकी पेमेंट करवाइए, जो भी आपकी अपकमिंग GST Return आएगी उसमें आपको उसकी पेमेंट करवानी पड़ेगी, जो भी सेल्स आपकी इंक्रीज हो रही है वो। के एल अग्रवाल जी का नेक्स्ट क्वेश्चन है, if we are unable to adjust an actual classification of ITC on the basis of input capital good service. ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन है Table 6 से रिलेटेड। Table 6 में हमको जो है यहाँ पर बाइफर्केशन देना होता है कोई इनपुट का, इनपुट कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विस के बीच में कि कितना इनपुट, मान लीजिए आपका 10 लाख का इनपुट है तो कितना कैपिटल गुड्स के रिस्पेक्ट में, कितना सर्विस के रिस्पेक्ट में और कितना इनपुट के रिस्पेक्ट में, उसका बाइफर्केशन देना होता है। तो क्वेश्चन है कि अगर हमारे पास बाइफर्केशन अवेलेबल नहीं है तो क्या करें? सर यहाँ पर देखिए as per section 35 it is mandatory to keep those bifurcation, वो बाइफर्केशन रखना मैंडेटरी है आपके लिए। However there was a relaxation, लेकिन GSTR 9 के लिए एक रिलैक्सेशन दी गई थी, 2 साल के लिए थी वो, 17 18 और 18 19, लेकिन उसके बाद में उस रिलैक्सेशन को एक्सटेंड नहीं किया गया। तो अगर आप बात कर रहे हैं 21-22 की, तो 21-22 में आपके लिए मैंडेटरी है उस तरीके से रिपोर्ट करना, अगर आप नहीं कर रहे हो तो वो कहीं ना कहीं मिस रिपोर्टिंग ही कहलाएगा एक तरीके से। नेक्स्ट है हमारा वेंकटेश तिवारी जी का क्वेश्चन है कि my client was not able to claim ITC for the financial year 2021 का कोई आईटीसी था and he had claim the same while filing the GST three B of June 2021। अच्छा, तो ये क्वेश्चन सेम है जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था कि अर्लियर ईयर का आईटीसी है और वो आपने करंट ईयर में शो किया है, तो उसको किस तरीके से आप ट्रीट करेंगे। एंड तो यहाँ पर आपको वही सेम पॉइंट है कि सिक्स बी से लेकर सिक्स एच तक आपको क्या करना है, सिक्स बी से सिक्स एच के अंदर जो बाइफर्केशन आप दे रहे हो वो वही बाइफर्केशन दो जो उस ईयर से रेलिवेंट है, उस ईयर की कॉरेस्पॉन्डिंग जो फिगर है उसी का बाइफर्केशन आप दो टेबल सिक्स बी से लेकर के सिक्स एच तक।
गौरव जी का क्वेश्चन है, गौरव सैंगल जी का क्वेश्चन है कि if we are reverse the ITC of the financial year 2021 through the GSTR three B of financial year 21-22, तो पिछले साल का आईटीसी जो आपने करंट ईयर में, मतलब, uh, ये अर्लियर ईयर का आईटीसी है, 2021 का आईटीसी है, 21-22 में आपने उसको रिवर्स किया अपनी GST के अंदर। So which column we will show the reversal amount in GSTR 9 of financial year. तो सर क्वेश्चन है हमारा, बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे बात हो रही है कि आईटीसी आपका पिछले साल का 2021 का आईटीसी है जो कि आपने रिवर्स किया 21-22 के अंदर, उसकी रिपोर्टिंग आप कहाँ करोगे। देखो टेबल नंबर 6 में आ जाइए। सबसे पहले टेबल नंबर 6 के अंदर जो आपकी ये फिगर आएगी, ये आएगी टेबल थ्री बी से एट मतलब फोर ए, इसके अंदर तो रिवर्सल होगा ही नहीं, जो क्लॉज ए है यहाँ पे वो रिवर्सल माइनस नहीं होगा। लेकिन अब आपको अगर फिगर्स अपनी रिकंसाइल करनी है, Table 8 अगर रिकंसाइल करनी है तो आपको यहाँ से माइनस करना पड़ेगा, जो वो वाले रिवर्सल का अमाउंट है वो यहाँ पे माइनस करो, उसके बाद में आपको बाइफर्केशन देना पड़ेगा सी एस और आई का, इनपुट सी और कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विस रिस्पेक्टिवली आपको यहाँ पर बाइफर्केशन देना पड़ेगा। आफ्टर रिवर्सिंग जो रिवर्सल है उसको यहाँ पे माइनस करना पड़ेगा। क्यों सर माइनस करने के लिए क्यों बोल रहे हो, वो तो पिछले साल का है, लेकिन माइनस आपको इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि Table 8 में जब आप जाओगे, मैं आपको बताता हूं, Table 8 के अंदर जाओगे तो इस चीज को रिपोर्ट करने के लिए देखो कोई स्पेसिफिक टेबल नहीं है कि अर्लियर ईयर का आईटीसी जो आपने करंट ईयर में रिवर्स, करंट ईयर का आईटीसी आपने up to specified next year में किया है, वो तो उसके लिए तो रिवर्सल हमारा अवेलेबल है, टेबल नंबर 14 होती है, वहां आपको डालना होता है। लेकिन ये वाला रिवर्सल आपको इसी तरीके से करना पड़ेगा। Table 6 के अंदर सिक्स बी से सिक्स एच तक आपको वो चीज़ माइनस करनी पड़ेगी, और क्योंकि ये जो टेबल टू ए से डेटा आएगा यहाँ पे तो वो रिवर्सल माइनस होके आएगा ना। मुझे एक चीज़ बताना, आंसर देना, जब आप GSTR थ्री बी में रिवर्सल करते हो, क्या रिवर्सल के टाइम पे आपसे ये पूछा जाता है कि वो पिछले साल का है कि करंट ईयर का है? ये नहीं पूछा जाता है, आप डायरेक्टली उसको रिवर्स कर देते हो। तो इसीलिए जो टेबल टू ए से यहाँ पे रिवर्सल होकर के आप, सो टेबल टू ए में जो आपका आईटीसी आएगा वो तो ऑलरेडी कम होकर के आएगा, वो रिवर्सल यहाँ पर ऑलरेडी माइनस होगा। ये जो फिगर दिख रही है आपको पॉइंट ए के अंदर, वो रिवर्सल ऑलरेडी यहाँ पर माइनस होगा। तो पॉइंट नंबर सिक्स बी से सिक्स एच तक भी आपको वो फिगर एक्सक्लूड करनी पड़ेगी, सो that आपका यहाँ पर फिगर्स मैच हो जाए। और इस तरीके से आपको रिकंसिलेशन करना है इस वाले केस में, जब आपका 2021 का आईटीसी है और 21-22 के अंदर आपने उसका रिवर्सल किया। सो, अब इस क्वेश्चन का एक एक्सटेंशन देख लेते हैं कि जो रिवर्सल मान लीजिए 21-22 का आईटीसी था आपने क्लेम किया, लेकिन उसका रिवर्सल आपने फिर नेक्स्ट ईयर में किया। नेक्स्ट ईयर में अगर आपने उसका रिवर्सल किया है तो वो आपको टेबल नंबर 12 के अंदर डालना पड़ता है, GSTR 9 की टेबल नंबर 12 के अंदर डालना पड़ता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यानी 21-22 का जो रिवर्सल है वो टेबल नंबर 12, reversal of ITC claim during the previous year, यानी 21-22 का आईटीसी जो आपने 22-23 के अंदर स्पेसिफाइड डेट तक जो रिवर्सल किया है वो आईटीसी आप यहाँ पर शो करेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। लेकिन ये दो डिफरेंट सिनेरियोज हैं, दो डिफरेंट सिचुएशन है रिवर्सल के केस में। यानी पहला केस था हमारा 2021 का रिवर्सल 21-22 में किया, उसके लिए आपको सिक्स बी से सिक्स एच में एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। और दूसरा पॉइंट था 21-22 का एडजस्टमेंट जो आपने नेक्स्ट ईयर में किया up to a specified date, उसके लिए टेबल नंबर 12 ऑफ GSTR 9 का यूज करना पड़ेगा। तो ये जो है इसके लिए आंसर ये वाला ठीक नहीं है, और जो दूसरा केस हमने डिस्कस किया उसके लिए ये वाला आंसर आपका ठीक रहेगा। चेतन जी का क्वेश्चन है GST 9C की वर्किंग, सर आप कोर्स में भी मैंने डाला हुआ है 9C वाली वीडियो चेक कर लीजिए। काशिफ का क्वेश्चन है कि sir when will the updated table 8A will the portal as the last update जो Table 8A का है वो 15 जुलाई तक का है, बहुत जल्दी वो आ जाना चाहिए, बहुत जल्दी, वैसे दिसंबर अब आ चुका है तो बहुत जल्दी आपको पोर्टल पे अपडेटेड वाला जो है वो दिख जाना चाहिए। और आ, क्योंकि 30 तारीख थर्टी अब तक जो रिटर्न फाइल होनी थी तो वो भी हो चुकी है, तो वो वाली कंडीशन भी अब सेटिस्फाई हो जाएगी, तो मोस्ट प्रॉब्ली 1 से 2 दिन के अंदर आपको ये चीज़ भी मिल जाएगी अपडेटेड। काशिफ का एक और क्वेश्चन है कि where we should declare ITC reversal, shall we show it less in table 6 और शो इन टेबल नंबर 7। तो टेबल नंबर 7 में मत दिखाइएगा, मैंने ऑलरेडी जो डेडिकेटेड वीडियो बनाई थी Table 6, 7 और 8 की, वहां पे समझा दिया था कि जो रिवर्सल वाला पॉइंट है, रिवर्सल आप Table 6 के अंदर ही एडजस्ट कर दो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, एंड वहां से आपका Table 8 भी रिकनसाइल हो जाएगी। तो वो पॉइंट वहां पे मैंने डिटेल में समझाया हुआ था, तो वही लिखा हुआ है reduce in table number 6। विकास का एक क्वेश्चन है कि we have considered 21-22 की सेल्स इनवॉइस इन 22-23, where is show in GSTR 9। तो आपने 21-22 की सेल को जो है नेक्स्ट ईयर 22-23 के अंदर शो किया है, तो वेयर शो इन, अच्छा GSTR 9 में कहाँ शो करना है, तो पॉइंट क्वेश्चन नंबर 14 जो था वो यही था। सिंपल है, इसमें कुछ नहीं करना आपको। जो मैंने आपको पॉइंट नंबर 14 में एक्सप्लेन किया था कि आपको क्या करना है, GSTR 9 में उसको कहीं भी स्पेसिफिकली शो कर, GSTR 9 में जो करेक्ट अमाउंट है वो दिखाओ। यानी अगर कोई सेल आपने 21-22 की सेल का इनवॉइस आपने 22-23 में दिखाया है, लेकिन GSTR 9 में आपको वो उसी ईयर में दिखाना है। GSTR 9 की जो करेक्ट सेल्स अमाउंट है, जो करेक्ट सेल अमाउंट है GSTR 9 की, वो आपको दिखानी है GSTR 9 के अंदर, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखिए क्योंकि 9C में वरना दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि 9C को आपको बुक से रिकनसाइल करना होता है। अगर GSTR 9 में गलत अमाउंट रिपोर्ट कर दोगे तो वहाँ दिक्कत आ जाएगी। सर फिर नेक्स्ट ईयर दिक्कत आएगी, नेक्स्ट ईयर भी देखो एक कंसेप्ट ध्यान रखो, जो टर्नओवर रिपोर्ट कर रहे हो आप, टैक्सेबल वैल्यू जो GSTR 9 में रिपोर्ट कर रहे हो, जो आपकी एक्चुअल सेल्स है ना, जो करेक्ट सेल्स है ना, वही रिपोर्ट कीजिए आप। तो यहाँ पर और इसका ट्रीटमेंट क्या होगा, इसका ट्रीटमेंट तो जो आपने नेक्स्ट ईयर में इनवॉइस डाला वहाँ पर आप इंटरेस्ट इंटरेस्ट के साथ में उसकी लायबिलिटी पे करेंगे, और GSTR 9 में जो भी है, अगर बी टू बी है तो बी टू बी में उस वैल्यू को ऐड कर दो, बी टू सी है तो बी टू सी की टैक्सेबल वैल्यू में आप ऐड करके और उसका टैक्स भी वहाँ पर दिखाओ, I G S T C G S tax liability भी आपको वहाँ शो करनी पड़ेगी और टैक्सेबल वैल्यू भी वहाँ पर शो करनी पड़ेगी, ठीक है।
तो 2021 हो गया आपका। पॉइंट नंबर 22, अ, नमन जी का क्वेश्चन है कि how to fill 100 HSN offline utility का आप यूज़ कर सकते हो अगर आपके नंबर ऑफ एचएसएन कोड ज़्यादा है तो। एचएसएन से रिलेटेड मैंने एक और डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, चेक कर लीजिएगा। GSTR 9 में एचएसएन रिपोर्टिंग कब मैंडेटरी है कब नहीं है, डिटेल वीडियो बनाई हुई है, चेक कर लीजिएगा। और ऋतिक जी का एक क्वेश्चन है कि detail knowledge of ITC and in table number 6 which amount we have to bifurcate, auto populate और as per books taken ITC have to bifurcate. तो टेबल नंबर 6 और 8 के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, कहाँ कैसे किस तरीके से आपको वहाँ पे डेटा शो करना होता है, आप वो वीडियो, वो वीडियो एक बार रेफर कर लीजिए, वहाँ आपको, आप, आपको पता चल जाएगा Table 6 में बाइफर्केशन कैसे देना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हितेश जी का, forget to take, uh, IGST input on import of goods of for the month of March 2022 and taken the input in the month of May 2022, how to adjust। आप ओके, तो यहाँ पे एक पॉइंट ध्यान रखिए, एट सी में वो चीज़ नहीं जाएगी क्योंकि स्पेसिफिकली मना की, अ, उसके पीछे रीज़न ये है कि जो आपका टेबल 8 के अंदर जो डेटा दिया जाता है वो टेबल सी और टेबल, टेबल 3 और टेबल 5 से लिया जाता है, और इनवर्ड सप्लाई के रिस्पेक्ट में जो आप, अ, आरसीएम जो टू ए में आता है वो टेबल 4 के अंदर आता है, तो टेबल 4 यहाँ पे है ही नहीं, इसीलिए जो यहाँ पर पॉइंट सी है तो इसीलिए यहाँ पे आपको शो करने की ज़रूरत नहीं होती। अदरवाइज जो नॉर्मल आईटीसी है वो तो आप शो करोगे, बट क्योंकि आपका आईटीसी इंपोर्ट ऑफ गुड्स से रिलेटेड है इसीलिए आपको टेबल एट सी में उसको शो करने की ज़रूरत नहीं है, तो ये हमने यहाँ से कट कर दिया। टेबल नंबर 13 जो है, टेबल नंबर 13 के अंदर आपको उसको शो करना पड़ेगा ओनली, यहाँ पर एट सी में आप उसको रिपोर्ट नहीं करोगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और ये जो चेंज आया है वो आया है क्योंकि आपका इंपोर्ट ऑफ गुड्स होता है, इंपोर्ट ऑफ गुड्स के केस में थोड़ा सिनेरियो हमारा चेंज हो जाता है टेबल नंबर 13 में, लेकिन आपको यहाँ पे शो करना पड़ेगा ITC available for the previous financial year, यहाँ पर आप जो है उसको डालेंगे। कांति जी का क्वेश्चन है कि if in GSTR three B file during the year CGST claim 20,000, SGST claim 20,000 instead of IGST not rectified till October 22, what treatment in GSTR 9? तो इन टेबल नंबर 6 GSTR 9 में आपको करेक्ट क्लासिफिकेशन देना है, करेक्ट और मिस्टेक को आप करेक्ट कीजिए अपनी नेक्स्ट मंथ की GSTR 3B में आप उस मिस्टेक को करेक्ट कीजिए, और GSTR 9 में जो भी करेक्ट क्लासिफिकेशन है वो आप दीजिए, तो आपका डिफरेंस भी आ जाएगा। वैसे सी जी एस टी तीनों में ही डिफरेंस आएगा, और लेकिन वो डिफरेंस मैच हो जाएगा, दो में पॉजिटिव होगा एक में नेगेटिव, इस तरीके से आपका मैच हो जाएगा, मतलब वो डिफरेंस जो होगा, लेकिन आपको करेक्ट अमाउंट जो है वो GSTR 9 में रिपोर्ट करनी है आईटीसी की। कांति जी का एक और क्वेश्चन है, sir by mistake in GSTR 9 in table number 7 wrongly reversal कर दिया आपने, C G S T 1000, S G S T 10,000, GSTR 9 applicable what treatment in GSTR 9 C error GST, ये पूछना चाह रहे हैं कि नाइन सी में मैंने गलती कर दी है ये, तो इसका GSTR 9 सी में क्या ट्रीटमेंट होगा। तो GSTR 9 सी आपकी GSTR 9 की गलती को ठीक करने के लिए नहीं होती है, नाइन सी रिकन्सिलेशन होता है 9 का और आपकी बुक्स का। अगर आपने कोई मिस्टेक की है तो वो मिस्टेक आपको अपनी या तो GST Returns में उसको शो कीजिए या DRC 03 की हेल्प से उसको शो कीजिए। नो ये द पर्पज जैसे नाइन सी में आप उसको ठीक नहीं कर सकते। सर नाइन सी में फिर फिगर क्या लोग लेंगे हम, नाइन सी में अब 9 में गलती कर दी है तो नाइन सी के अंदर फिगर क्या लोगे, नाइन सी में जो फिगर लोगे वो करेक्ट फिगर लो, जो एक्चुअल फिगर है करेक्ट फिगर है वो फिगर लेकर के चलो, क्योंकि GSTR 9, मैं वैसे हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ कि GSTR 9 में गलती मत करो, GSTR 9 में गलती कर दोगे तो दिक्कत हो जाएगी GSTR 9 सी को ठीक करने में, इसलिए 9 को हमेशा करेक्टली फाइल करना चाहिए आपको। मोहम्मद मिराज अली जी का क्वेश्चन है, please make complete explain and GSTR 9 9 C with real data. Already मैंने कर रहा हूँ, कोर्स में भी कवर किया हुआ है, चेक कर लो। मधुर शर्मा जी का क्वेश्चन है कि in table 8 A ITC shown as net of debit note issued by supplier but in GSTR 3 B ITC of debit note is reversal separately. तो इसके लिए आप मेरी वो वाली वीडियो देखो, टेबल नंबर 6 और टेबल नंबर 8 की मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है। दीपम शाहू जी का क्वेश्चन है कि in table number 8 how to adjust previous year ITC claim in current and carry forward claim ITC in next year. Second है if we put HSN detail तो उसमें इनकी कुछ एरर आ रही है, तो फॉर अर्लियर ईयर आईटीसी आप टेबल सिक्स बी से सिक्स एच में बाइफर्केशन दीजिए ऑफ आईटीसी 21-22 का, यानी उस रिवर्सल को माइनस करके, उस रिवर्सल को हटा करके आप जो है बाइफर्केशन दीजिए, और जो डिफरेंस आएगा 2021 का आईटीसी है जो आपने 21-22 में क्लेम किया वही डिफरेंस आएगा, और उसके आप make note of all such invoices for future reference. For 21-22 ITC claim in next year need to be reported in table 8C and table number 13। और दूसरा जो इनका क्वेश्चन था एचएसएन वाइज आपने जो मिस्टेक कर रहे हो, आप इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से पढ़िए, वहाँ पे आप कुछ गलती कर रहे होगे, या फिर एक बार लेटेस्ट यूटिलिटी डाउनलोड करके उससे ट्राई कीजिए। नेक्स्ट है अभिनव अग्रवाल जी का क्वेश्चन। सो यहाँ पर अभिनव जी का जो क्वेश्चन है कि which type of incentive discount या target discount, turnover discount, festival discount, cash discount receive from supplier through credit note form part of aggregate turnover and if so, इसके लिए सर ये GSTR 9 से यहाँ पे ज़्यादा कोई रेलेवेंस इसका नहीं है। वैल्यू ऑफ सप्लाई का प्रोविजंस आप पढ़ लीजिए, कोर्स के अंदर मैंने बहुत डिटेल में वीओएस के प्रोविजंस एक्सप्लेन किए हुए हैं विद इट्स रूल्स। सो एक बार उसको जरा ध्यान से पढ़ लीजिए, आपके जो ये वाली क्वेरी है उसका आंसर आपको वहाँ पे मिलेगा। सुहाना जी का क्वेश्चन है, is there mandatory purchase HSN code? नहीं, परचेज के लिए मैंडेटरी नहीं है, जो सेल्स है आउटवर्ड सप्लाई के लिए मैंडेटरी है, उसके लिए मैंने वैसे एक सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है, बट परचेज के लिए मैंडेटरी नहीं है एचएसएन कोड, ये ऑप्शनल है अभी भी। जितेंद्र जी का क्वेश्चन है, एट डी में नेगेटिव फिगर आ रही है, रीजन कि आपने 2021 की आईटीसी 21-22 में क्लेम की है, तो इसको ठीक करने के लिए आप क्या करो, टेबल 6 के अंदर जो बाइफर्केशन दे रहे हो सिक्स बी से सिक्स एच तक वो बाइफर्केशन ओनली आप वही दीजिए, उसको एक्सक्लूड कर दीजिए, उसके बाद में बाइफर्केशन दीजिए, फिर आपकी टेबल 8 जो है वो रिकनसाइल हो जाएगी। और Table 6 में जो डिफरेंस आएगा उस डिफरेंस के लिए आप अपने उन इनवॉइसेस के नोट्स बना करके रख लीजिए फ्यूचर रेफरेंस के लिए। अमित वर्मा जी का क्वेश्चन है, do we need to consider other income such as bank interest on sweep FD as aggregate turnover? If no, then how turnover as per books be reconciled under turnover under GST? So अगर आपकी, अ, एफडी जो है वो बिजनेस नेचर की है, बिजनेस अकाउंट करंट अकाउंट से आपने एफडी करवाई, उस पर कोई इंटरेस्ट मिलता है तो उसको डेफिनेटली आपको टर्नओवर में इंक्लूड करना पड़ेगा। एज अ एग्जाम सप्लाई जो है आप उसको शो कर सकते हैं। Then interest shall be considered, this can be, और इसको GST 9C में आपको रिकन्सिलेशन के टाइम पर रिकनसाइल करके दिखाना होता है। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है, अमन जी ने क्वेश्चन पूछा है कि अगर फाइनेंशियल ईयर 2021 का आईटीसी हमने 21-22 की GSTR 3B में क्लेम किया है तो हम इस आईटीसी को Table 6 और 8 में कैसे रिकनसाइल करेंगे। आपको Table 6 से लेकर Table 8 तक क्या करना है, जो आईटीसी है उसमें से वो माइनस कर दो आप, और जो बैलेंस बच रहा है नेट आईटीसी को वहाँ पे शो करो, वो आपका मैच हो जाएगा टेबल नंबर 8 में के अंदर जा करके। सूर्य पलाशिश जी का क्वेश्चन है, previous year ITC which are claim in financial year 21-22 can I need to be show in table number 6। तो प्रीवियस ईयर का आईटीसी जो आपने 21-22 में शो किया वो नहीं शो करने की जरूरत है, वो उसको माइनस करके जो नेट फिगर बचती है उसको शो करो, उसका बाइफर्केशन तो Table 6 के अंदर वो आपका टेबल नंबर 8 से मैच हो जाएगा। पूरे का मैं क्रक्स निकालूं, टोटल 35 क्वेरीज लिए, कुछ इररिलेवेंट क्वेरीज थी उनको मैंने हटा दिया यहाँ से। सो मेन जो क्रक्स निकल के आता है, दो तीन पॉइंट मुझको इंपॉर्टेंट लगते हैं जो कि यहाँ पे आपको जो इश्यूज आए हैं। एक तो ये है कि जो आईटीसी पिछले साल का आईटीसी आपने, अ, उसमें क्लेम किया 21-22 में, तो उसका एडजस्टमेंट कैसे होगा, तो उसके लिए आपको Table 6B से 6H के अंदर ही एडजस्टमेंट करनी है, उसको माइनस करके शो करना है सो that आपकी Table 8 रिकनसाइल हो जाए। उसके अलावा अ, जितने भी क्वेश्चन थे सबका मैंने रिप्लाई दिया। अगर वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much for joining today session. आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई है। और भी क्वेरीज अगर आपकी कोई रह जाती है तो कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। अगर अच्छी क्वेरीज होती है तो मैं ट्राई करूँगा डेफिनेटली उस पर एक सेपरेट वीडियो बनाऊँ। GSTR 9 की ड्यू डेट जो है जस्ट आ चुकी है, एक महीना भी नहीं बचा है, तो ज़रूर चैनल को फॉलो कर लीजिए क्योंकि और भी इसी तरीके की वीडियो GSTR 9 से रिलेटेड मैं लाता रहूँगा। Thank you so much for joining today session. Have a great time. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.